सर मतलब वही सर मुझे प्रिपरेशन रिलेटेड मतलब वही गाइडेंस चाहिए था इन केस अगर जी सर बोलिए।
क्या ब्रांच है तुम्हारा? ब्रांच क्या है तुम्हारा?
मैकेनिकल।
मैकेनिकल ब्रांच है। किस ईयर के पास आउट हो?
हाँ सर यही ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी टू।
ट्वेंटी ट्वेंटी टू के पास आउट हो। ओके तो अभी तुम्हारा क्या सिचुएशन है? gate में कितना रैंक आया?
gate में आया अराउंड टू thousand nine hundred.
अच्छा और BARC निकाल दिया तुमने? कितने मार्क्स आए BARC में?
Yes अराउंड वन थर्टी समथिंग ही आया है वन थर्टी थ्री या फोर समथिंग आया है।
कट ऑफ कितना गया इतना इस बार कुछ पता है?
हाँ sir one thirty three point three five था शायद।
अच्छा बच गए फिर तो तुम। ठीक है देखो आगे से ये मत सोचना कि मैं नंबर कम आया या फिर gate में कम आया है तो फिर मेरे को कुछ डिसएडवांटेज होगा। वो कोई भी डिसएडवांटेज नहीं है बल्कि वो एडवांटेज ही होता है एक तरह का ठीक है? कभी कभी वो पूछ लेते हैं कि तुम्हारा gate में कितना रैंक आया ठीक है? तो अगर उन्हें ऐसा सर्टेन हो जाता है कि तुम्हारा और कोई स्कोप नहीं है तो वो एडवांटेज ही प्ले होता है लेकिन ये काफ़ी रेयर सिचुएशन है जब तुमसे पूछेंगे ठीक है? चलो वो सब चीज़ तो बात की बात है।
जी सर।
तो इंटरव्यू का स्लॉट बुक कर लिया तुमने?
हाँ सर।
कब का किया है?
आ, सर यही मई ट्वेंटी एट को बुक किया।
मई ट्वेंटी एट को। तो तुमने प्रिपरेशन कब से प्रॉपरली स्टार्ट किया था? रिज़ल्ट किस डेट को आया था?
रिजल्ट तो सर याद नहीं है अराउंड वन टू को आ ही गया था शायद।
हाँ मतलब ठीक है। चलो तुम्हारे पास अभी दो वीक है प्रॉपरली BARC का तैयारी करने के लिए ठीक है?
Yes sir.
अभी का Situation बताओ कि तुम्हें कितना मालूम है BARC Interview के बारे में और तुमने कितना अभी फोकस तैयारी कर लिया इंटरव्यू के लिए?
Yes sir. सर मतलब BARC का मुझे मतलब बेसिक्स पता है कि मतलब वही जाके हम लोग को फाइव मेन सब्जेक्ट्स बोलने होते हैं और वगैरह वगैरह और क्वेश्चंस का लेवल धीरे धीरे इंक्रीज होता रहता है बेसिक्स से शुरू होके।
हम्म ओके।
तो सर तो सर वही जी सर।
अच्छा करेक्ट। हम्म। मेरे वीडियोस देखे हैं? मेरे वीडियोस देखे हैं जितने भी थे इंटरव्यू पे?
हाँ सर मैंने देखे हैं।
ओके ठीक है फिर तो मैं उसके बाद का ही बताऊंगा तुम्हें। तो अपने five five favourite subjects pick कर लिए तुमने?
सर उसमें थोड़ा मुझे कंफ्यूजन है कि मैं टॉप में किसे रखूं।
हम्म।
मतलब मेरे सारे मुझे एवरेज ही लग रहे हैं तो मैं टॉप में किसे रखूं मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ कि सॉम को रखूं या थर्मो को रखूं।
अरे दो सब्जेक्ट तो कम्प्लीटली डिफरेंट है कोई में तो ज़्यादा इंटरेस्ट होगा तुम्हें।
सर सॉम मुझे बेहतर मतलब आता है मतलब ज्यादा कंफर्टेबल हूँ बट सर वही है कि मुझे ये डर लग रहा है कि वहां जाके मुझे अगर बहुत ज्यादा इक्वेशन वगैरह पूछने लग गए फिर मैं वहां पे मतलब चुप कर जाऊंगा।
हाँ हाँ। बुक पढ़ा है तुमने किसी का?
मतलब यस सर मतलब अ, मैं सॉम का एस एस रतन में से कुछ वगैरह सॉल्व वगैरह किया हूँ जब gate के लिए प्रिपेयर कर रहा था।
अच्छा और इसका थर्मो का कुछ पढ़ा है तुमने पीके नाग के अलावा?
थर्मो का सर मैं सेंजल फॉलो कर रहा था मतलब उसका थ्योरी का पार्ट।
सेंजल कितना पढ़ा है तुमने? पूरा पढ़ लिया?
नहीं सर, मैं मतलब वही थ्योरी थ्योरी वाला पार्ट पढ़ा हूँ, उतना ज़्यादा डिटेल में मैं मेरा शायद उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं है थर्मो, मैं सॉम को ही शायद ज़्यादा प्रीफर करना चाहूँगा।
देखो आ, क्या होता है BARC के इंटरव्यूज़ के क्वेश्चन जो रहते हैं ना उसके लिए सेंजल काफ़ी काम आता है। भले वो थर्मोडाइनमिक्स हो या आरएसी हो ठीक है या फ्लूइड मैकेनिक्स हो सेंजल एक इंपॉर्टेंट बुक है ठीक है।
अच्छा। हम्म।
तो क्या होता है कि तुम्हें थ्योरी ही पढ़ना होता है।
जी।
देखो एक मैं बेसिक सा चीज़ बता रहा हूँ आगे जो इंटरव्यूज़ में अपियर करोगे उसमें भी काम आएगा। कोई भी इंटरव्यू होता है ना उसमें तुम्हारा इंट्रोडक्शन पार्ट कोई चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इंटरव्यूअर्स बिल्कुल अंदर घुस के स्टीम जनरेशन और ये सब पे टरबाइन और ये सब पे क्वेश्चंस नहीं पूछते, ठीक है? पावर साइकिल्स ये सब ब्रिटन पावर साइकिल बता दो, ये सारे नहीं पूछते, वो बेसिक्स ही क्वेश्चन पूछते हैं।
ओके। हम्म।
जैसे for example strength of material में करोगे तो वो जनरली स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम ये सबसे काफ़ी क्वेश्चन पूछते हैं, है ना?
हाँ सर।
और अगर एमडी बोल दिया तो तुमने थर्मल स्ट्रेस ये सब के बारे में तुमसे क्वेश्चन पूछेंगे। मान लो फ्लूइड्स बोल दिया तो वो जनरली फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ प्रेशर्स ये सब में ही रहते हैं। थोड़ा बहुत वो आगे चले जाते हैं कभी कभी जैसे स्ट्रेंथ ऑफ़ मटेरियल में कॉलम्स पूछ लिया, ठीक है?
अच्छा। हम्म।
प्रेशर वेसल थोड़ा बहुत पूछ लिया, लेकिन वो पहले वाला पार्ट तो पक्का पूछेंगे, ठीक है? तो अगर तुम्हें देखो BARC के इंटरव्यू के लिए बुक तो पढ़ना ही पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं अगर तुमने अभी तक ये सोचा है कि बुक नहीं पढ़ना होगा तो अब से पढ़ना होगा।
अच्छा। हम्म।
तुम बुक भले तुम लाइब्रेरी से उठा लो या फिर दोस्त से मांग लो, लेकिन वो बुक तो तुम्हें रीड करने के लिए चाहिए ही होगा।
हाँ सर, बुक है मेरे पास सारे, मतलब मैं उससे अभी पढ़ाई कर ही रहा हूँ मतलब।
हाँ। हाँ तो उसमें ज़्यादा नहीं पढ़ना, ठीक है? ऐसा मत करना कि पेज फिर तो तुम एक बुक भी नहीं पढ़ पाओगे अगले जो भी तुम्हारे चौदह से बीस दिन बचे हुए हैं, ठीक है?
हम्म। हम्म।
तो तुम्हें यही करना है कि जहाँ तुम फंस गए कि कंसेप्ट इसमें थोड़ा सा वीक है तो जाके उसका बुक का इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ लिए, थोड़ा सा उसके अराउंड पढ़ लिए। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मान लो फ्लूइड डायनामिक्स है ना तो उसमें तुम्हें विस्कस फ्लो ठीक से समझ में नहीं आ रहा।
जी सर।
मतलब लैमिनर लेयर कौन सा होता है टर्बुलेंट लेयर क्या होता है लैमिनर सब लेयर क्या होता है है ना?
हम्म।
ट्रांजिशन जोन क्या होता है?
हाँ।
तो ये पार्ट में जाके तुम सेंजल से पढ़ लिए, ठीक है? तो तुम्हें जितना चाहिए था वो पता चल गया, इससे ज़्यादा कोई नहीं पूछेगा वहाँ पे।
अच्छा।
BARC के इंटरव्यू कितना भी डिफिकल्ट हो, वो होता है अंडर ग्रेजुएट लेवल ही, ठीक है? तो जो अंडर ग्रेजुएट का लेवल का सिलेबस है, उससे ऊपर वो नहीं भागने वाले।
हम्म।
अनटिल अनलेस तुम उसे बोलने लगो वहाँ पे बड़े बड़े टर्म्स है ना, कि ट्रांजिएंट हीट ट्रांसफ़र और ये सब, ठीक है?
जी।
तो तुम्हें वर्ड्स को कंट्रोल करना है, लेकिन बुक्स जो पढ़ने हैं वो इसी तरह से पढ़ना है एज अ रेफरेंस ठीक है? तो तुमने मेरे वीडियोस देखे होंगे तो तुम्हें ये पता ही होगा रिवर्स इंजीनियरिंग कैसे करते हैं।
ओके। हम्म।
सबसे पहले तुम BARC के प्रीवियस ईयर इंटरव्यू क्वेश्चंस देखोगे, ठीक है? कोरा पे या फिर बहुत सारे साइट्स अभी बन गए हैं, ठीक है?
हाँ। हाँ।
इंटरव्यू क्वेश्चंस देख लिए, उसको देखोगे कि तुम आंसर कर पा रहे हो कि नहीं। उसके बाद तुम देखोगे अच्छा ये सारे टॉपिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं, इस टॉपिक में तो मैं थोड़ा वीक हूँ, तो उसमें तुम जाके शायद अगर तुमने कोई कोचिंग किया होगा तो क्लास नोट्स हो गए वो तुम पढ़ लोगे, या फिर जो भी तुम्हारे खुद के नोट्स हैं वो तुमने पढ़ लिया।
हाँ।
अगर उससे भी तुम्हें आंसर नहीं मिल रहा तो फिर तुम बुक पे जा रहे हो, ठीक है?
तो बुक पढ़ना तो है ही, कहीं ना कहीं तुम्हें ज़रूरत पड़ेगा ही, लेकिन वो लास्ट में आता है क्योंकि वो टाइम बहुत कंज्यूम करता है, ठीक है।
ओके। हाँ।
तो तुम्हारा जिस तरह से टाइम बचा है तो तुम्हें इस तरह से करना होगा, ठीक है।
जी, जी।
बैक आते हैं तुम्हारा क्वेश्चन पे, फेवरेट सब्जेक्ट वाला पे, ठीक है। तो तुम्हारा है डायलेमा वाला सिचुएशन है, क्योंकि तुम्हें जो सब्जेक्ट फेवरेट लगता है उसमें तुमने पढ़ा है लेकिन उतना कॉन्फिडेंस नहीं है, और सॉम में तुम्हें ज़्यादा कॉन्फिडेंस है।
जी। हाँ।
तो देखो सॉम और थर्मो में क्या होता है ना, सॉम के क्वेश्चंस बहुत हद तक तुम्हारे gate के क्वेश्चन जैसे आते हैं। gate हुआ या फिर BARC का जो रिटन टेस्ट हुआ ना, तो काफ़ी न्यूमेरिकल ओरिएंटेड टाइप का क्वेश्चन रहता है, ठीक है।
ओके। हाँ।
वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछेंगे, उसी में पूछेंगे। मैं तुम्हें एग्जाम्पल्स भी दे दूँगा दो तीन।
हम्म।
जैसे दो बीम है, ठीक है, दो बीम ऊपर से रिजिडली फिक्स्ड है और नीचे से सेम एक, एक एलिमेंट है जिससे अटैच्ड है, समझ रहे हो, एक बॉक्स टाइप का है, उससे दोनों बीम अटैच्ड है, मतलब दोनों बीम का क्या सेम हुआ, लेंथ, ठीक है, एरिया अलग है दोनों का, ठीक है।
ओके। हाँ। हाँ सर। हाँ। हाँ।
अब दोनों को पुल किया गया तो किसमें ज़्यादा स्ट्रेस होगा, स्ट्रेन क्या होगा, ये सारे चीज़ वो पूछ सकते हैं, जो कि बहुत तुम सिंपल वही लगाओगे, यंग्स मॉडुलस ये सब लगाओगे और सिंपल स्ट्रेस स्ट्रेन करके तुम फॉर्मूला लगा के उसको निकालोगे, है ना, जो कि तुम रिटन टेस्ट के लिए भी करते हो, ठीक है।
हाँ। हाँ।
तो ये सारे काफ़ी न्यूमेरिकल ओरिएंटेड हो गए।
हाँ।
डिफ़िकल्ट क्वेश्चन तुम्हारा क्या क्या आ सकता है, जैसे तुम्हारा स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन जो है, है ना, तो ये तुमने देखा होगा कि पीक कहीं बीच में आता है, एजेस में याद है ना स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन अक्रॉस क्रॉस सेक्शन, है ना, डिफरेंट एलिमेंट का डिफरेंट क्रॉस सेक्शन का कैसा कैसा रहता है।
हाँ सर, हाँ सर। जी, जी, जी।
हाँ, तो वो ये नहीं बोलेंगे कि हाँ चलो डिस्ट्रीब्यूशन दिखा दो, वो तुमसे पूछेंगे कि ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन क्यों है।
हाँ।
पहला क्वेश्चन तो यही रहेगा कि डिस्ट्रीब्यूशन बनाओ, चलो वो बना लिया, वो तो कोई भी बना देगा, ठीक है। लेकिन फिर क्वेश्चन आया कि ऐसा ही डिस्ट्रीब्यूशन क्यों है, ठीक है।
हाँ।
तो ये सारी चीज़ का क्वेश्चन का आंसर तुम्हें मिलेगा ऐसे ऐसे बुक्स में, जैसे हो गया टीमोशेंको और ये सब। तो जब तुम इंटरव्यू क्वेश्चंस पढ़ रहे हो तो तुम्हें ऐसे क्वेश्चन ज़रूर दिखेंगे, ठीक है।
हाँ।
और जब तुम ऐसे देखते हो तो तुम आंसर कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो।
हाँ।
अगर नहीं कर पा रहे तो तुम क्या करोगे, इन सारे स्टैंडर्ड बुक्स में देखोगे, ठीक है। इसीलिए तुम्हें इन बुक्स का ज़रूरत होगा ही होगा, ठीक है।
ओके।
तो तुम्हारे हिसाब से तुम अगर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के gate के सिलेबस में अगर कंफर्टेबल हो तो आई विल ऑलवेज सजेस्ट कि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल बोलो, क्योंकि थर्मोडाइनमिक्स में they do get into some tricky questions, मतलब एंट्रोपी और मतलब एंथैल्पी टाइप की चीज़ मतलब घुसने लगेंगे वो, थोड़ा सा वो हो जाता है फिजिक्स ओरिएंटेड या फिर थोड़ा सा डिटेल्ड हो जाता है जिसमें बहुत ही ज़्यादा कंसेप्चुअल नॉलेज चाहिए, जो कि मैक्सिमम लोग जिन्होंने gate का तैयारी किया उनके पास नहीं होता।
हाँ। ओके।
gate का जो थर्मोडाइनमिक्स है ना, it is very much numerical oriented, कि मतलब इवन अगर तुम थर्मोडाइनमिक्स का कोई कोर्स देखोगे, someone who is teaching thermodynamics for GATE aspirants, तो क्या होता है ना, it is a shorter course, much shorter course compare to strength of material.
हाँ।
देखा है तुमने कभी ध्यान से? स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल मान लो तुम्हारा फोर्टी टू फिफ्टी आवर्स लेगा तो थर्मोडाइनमिक्स ट्वेंटी आवर्स थर्टी आवर्स में ही खत्म हो जाएगा।
ऐसे क्यों है?
हाँ।
क्योंकि थर्मोडाइनमिक्स में ज़्यादा न्यूमेरिकली प्रैक्टिस किया जाता है, ठीक है? कॉन्सेप्ट थोड़ा कम बताया जाता है gate के लिए, लेकिन ऐसा रियलिटी में तो होता नहीं है। रियलिटी में काफ़ी कॉन्सेप्ट होता है उसमें, तो उसमें जब वो पूछने लगते हैं तो मैक्सिमम gate एस्पिरेंट्स फंस जाते हैं, ठीक है?
हम्म।
तो तुम्हें क्या करना है अभी के सिचुएशन के हिसाब से स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल को फर्स्ट बोलना, ठीक है?
हाँ। हाँ।
और उसके बाद फिर सोचना होगा कि तुम सेकेंड ही थर्मोडाइनमिक्स बढ़ा दोगे तो फिर तुम्हारा दोनों बड़े बड़े सब्जेक्ट हो जाएंगे। फिर ऐसा होता है कि हम्म
तो सर मैं सेकंड सर मैं ऐसा नहीं रखूंगा, ये श्योर हूँ।
हम्म हाँ, तो फिर वही है कि अगर तुमने दोनों ही बड़े बड़े सामने रख दिए तो क्या होता है कि दो सब्जेक्ट में ही तुम्हारा इंटरव्यू पार हो गया, ठीक है? अच्छा हुआ या बुरा हुआ, लेकिन दो सब्जेक्ट में तुम्हारे आधे घंटे लग गए, तो उन्होंने उसमें ही जज कर लिया, फिर आगे करना है कि नहीं करना, ठीक है?
हम्म।
तो चांसेस कम हो जाते हैं उसमें। तो हाँ वही है, फर्स्ट सब्जेक्ट सॉम रखो, सेकंड तुम एफएम रखो, थर्ड तुम एचटी रख सकते हो, ठीक है? और फोर्थ तुम थर्मो रख सकते हो, apart from MD, MD को तुम फिफ्थ रख सकते हो, ठीक है?
हाँ। हाँ।
मशीन डिज़ाइन, ठीक है?
ओके। जी जी।
तो उस हिसाब से रख सकते हो, क्योंकि एमडी का मैक्सिमम वो क्वेश्चन सॉम में पूछ ही लेंगे, एक ही इंसान रहेगा जो एमडी सॉम दोनों का पूछेगा मोस्ट लाइकली, ठीक है?
Okay okay.
तो इस तरह से तुम अपना बना सकते हो, ठीक है, कि तुम्हें क्या क्या करना है। और फिर याद रखना कि बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं वो BARC के लिए इम्पॉर्टेंट नहीं रहता, जो उन्होंने फेवरेट बोला they most of the time stick to that only, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम पे तो कोई हंड्रेड परसेंट डिपेंड नहीं कर सकता ना, चांस तो तुम्हें एक ही मिलेगा, है ना?
हाँ।
तो बाकी सब्जेक्ट जैसे मटेरियल साइंस है और थोड़ा बहुत थ्योरी ऑफ मशीन है, भूल मत जाना बिल्कुल, मतलब गायब ही हो गया, ठीक है?
हाँ हाँ। ओके।
थोड़ा बहुत रिवाइज कर लेना, मतलब तुम इवन अगर तुम पाँच छः घंटा भी दे दिए इंपॉर्टेंट चीज़ों को, ठीक है, अब उसको उठा के तुम बुक्स नहीं पढ़ सकते। लेकिन मान लो कोई इंटरव्यू क्वेश्चंस मिल गया तुम्हें जिसमें तुम्हें लग रहा है अरे ये तो बिल्कुल भी नहीं मालूम और ये तो पूछा है, तो ऐसा होता है कि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं इंटरव्यूज़ में भी।
हम्म। हाँ।
देखो जब मैं था ना ट्रेनिंग स्कूल में, तो मैंने एक, एक टीचर से मैं मिला था, उन्होंने मुझे अपना पूरा बंडल दिखाया था।
हाँ। हम्म।
उनके पास एक बंडल था जो कार्ड्स थे, उसमें करीब समझ लो सौ से दो सौ क्वेश्चंस होंगे, समझ गए? तो उन्होंने बताया कि ये सारे क्वेश्चंस तो मैं इंटरव्यू में पूछता हूँ।
ओके।
तो ऐसे बहुत सारे हैं वहाँ साइंटिस्ट जिनका क्वेश्चंस काफ़ी है टाइप सा, बहुत लोग चेंज भी करते होंगे काफ़ी, लेकिन तुम्हें ऐसे मिल सकते हैं, ठीक है?
हाँ। हम्म।
तो क्या है कि इस हिसाब से तुम्हें रेडी रहना होगा कि अच्छा ये क्वेश्चन अगर आया हुआ है तो कम से कम ये तो मैं आंसर कर पाऊँ, इवन दो ये मेरे फाइव फेवरेट सब्जेक्ट्स में नहीं है, समझ रहे हो?
ओके। हम्म।
तो इस हिसाब से तुम्हें बाकी सब्जेक्ट को भी थोड़ा थोड़ा टाइम देना होगा, ठीक है?
ठीक।
और बाकी फाइव तो फिक्स्ड ही है।
सर।
isro रहता तो मैं बोलता सारे सब्जेक्ट को इक्वली टाइम दो, चाहे जो भी तुम बोलो वहाँ फेवरेट सब्जेक्ट में, समझ रहे हो?
ओके सर।
हाँ इत, हम्म
सर एक और है कि मतलब काफी ज्यादा लो कॉन्फिडेंट हूँ मैं मतलब मैं BARC एक तो बेरली क्वालिफाई किया हूँ ऊपर से gate भी स्कोर मतलब उतना भी अच्छा नहीं है मेरा तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं वहाँ कैसे कम्पीट करूँगा उतने अच्छे लोगों से।
अच्छा। अरे क्यों नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो पहली बात ना, ये बस कहने की बात नहीं है कि BARC का एक बार तुमने रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर दिया तो इंटरव्यू में सारे बराबर है। इंटरव्यू में एक्चुअली सब कोई बराबर होते हैं। अब दूसरी बात आती है, तुम्हें ऐसा लग रहा होगा चलो भले ही बराबर है लेकिन बाकी लोग ज़्यादा तेज़ होंगे क्योंकि उन्होंने ज़्यादा नंबर लाया है ना, उनका रैंक मेरे से अच्छा है तो हो सकता है वो मेरे से बेटर हो।
हाँ।
इससे ज़्यादा गलत चीज़ कुछ हो ही नहीं सकता। मतलब you can not be farther from the truth, क्योंकि gate में एक न्यूमेरिकल सेट सॉल्व करके नंबर लाने से किसी का भी कंसेप्चुअल नॉलेज उतना जज हो ही नहीं सकता। It is a numerical solving examination. तुम किसी का कॉन्सेप्ट कैसे जज कर सकते हो? एक ऐसे इंसान को मैं बैठा दूँ जो मान लो एमएस या पीएचडी कर रहा है फ्लूइड मैकेनिक्स में, ठीक है, और उसको बहुत कुछ आता है, एक बीटेक से तो बहुत ज़्यादा कुछ आता है, ठीक है। अब वो उससे मैं कंपेयर करूँ कि वो BARC Interview में कैसा परफॉर्म करता है कंपेयर टू बीटेक, है ना। मान लो एफएम के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो ऑब्वियसली जो एमएस या पीएचडी कर रहा है वो बहुत सारी चीज़ों को जानता होगा, इन डेप्थ जानता होगा, उसने बहुत सारी चीज़ को प्रैक्टिकल देखा है, है ना।
हाँ।
लेकिन बीटेक तो नहीं कर पाएंगे वो सारे चीज़, लेकिन gate में दोनों को बैठा दो, हो सकता है पीएचडी वाला क्वालिफाई भी ना कर पाए।
हाँ।
बहुत बार ऐसा होता है। मैंने तो BARC training school के अंदर बैठे हुए लोगों को देखा है, जब वो gate में बैठे तो क्वालिफाई नहीं कर पाए। अभी एक लड़के को मैं जानता हूँ, पिछले प-, चार या पाँच साल से है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में, रिसेंटली उसने gate दिया, काफ़ी लोग देते रहते हैं, ऐसा कुछ दो हज़ार तीन हज़ार रैंक आया तुम्हारे जैसे ही। <laughs> समझ गए? तो क्या हुआ, <laughs> वो तो साइंटिस्ट बना हुआ है, है कि नहीं? तुम तो सोच रहे हो कि यार मेरे से बेटर होगा बहुत कोई, तो ऐसा नहीं होता, रियलिटी बहुत ही अलग होता है। एवरी एग्ज़ाम इज़ इंडिपेंडेंट, इसीलिए तुम gate क्वालिफाई उतना अच्छा से नहीं कर पाए। तुम्हें तो एक भी पीएसयू का कॉल नहीं आया होगा, एमटेक के लिए भी कॉल नहीं आया होगा, निटी मुंबई के लिए कॉल नहीं आया होगा, है कि नहीं?
नहीं। नहीं।
लेकिन तुम्हें BARC के लिए कॉल आ गया, करेक्ट?
नहीं।
क्यों? क्योंकि BARC is independent.
हाँ।
In a similar manner तुम्हारा इंटरव्यूज भी इंडिपेंडेंट होते हैं, उसका कोई कनेक्शन नहीं होता। इतने ज़्यादा बड़ा इतना ज़्यादा बड़ा लिस्ट है ना कि number of toppers under ten who did not qualify BARC interview, कि उसका कोई मतलब इट इज़ नॉट काउंटेबल. हर साल ऐसा होता है, बहुत ही कम लोग होते हैं जो मतलब सिंगल डिजिट या डबल डिजिट में भी होते हैं जो BARC भी क्वालिफाई कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आधे लोग तो उड़ने लगते हैं, वो तैयारी किए बिना जाते हैं, ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं काफ़ी लोग, तो तैयारी नहीं है तो कैसे होगा, समझ लो। तो इसीलिए भी होता है, या फिर इसलिए भी होता है कि मतलब your numerical solving ability is not a जज for your conceptual ability, and that is all about BARC. BARC तुम्हारा कंसेप्चुअल एबिलिटी ही टेस्ट करता है कि तुम चीज़ों को कितने अच्छे तरीके से समझते हो। ऑन अ कॉन्ट्ररी एक्चुअली क्या होता है, मैक्सिमम लोग जो न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं कर पाते उतना अच्छा तरीके से, वही लोग कॉन्सेप्ट में अच्छा होते हैं। ये रियलिटी है। और तुम, तुम्हारा कितना रैंक है, एग्जैक्ट रैंक बताओ अपना
सर किसमें?
gate में।
सर वही 2901 या समथिंग वैसे
हाँ तो मेरा तो 1825 था, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है ना, 200-300 रैंक का डिस्टेंस है, है ना।
ओके।
तो ऐसा कुछ नहीं होता। मेरा दोस्त का रैंक 3000 था, मेरे साथ ही बैठा हुआ था, now is currently in N F C Hyderabad. मेरे नेक्स्ट बैच में हिज रैंक वाज 13,000, वो भी बैठा हुआ है वहाँ पे। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, अपना रैंक को ऐसे जज बिल्कुल मत करो, अपने आप को तो यहाँ पे डीमोटिवेट मत करना, क्योंकि बहुत लोग ऐसे होंगे जो तुमसे बेटर रैंक लाए हुए होंगे, इवन अंडर 500, 200, 110 वो लोग का नहीं होने वाला, और तुम्हारा हो सकता है अगर तुम ये तैयारी अच्छे से कर ले गए तो, ठीक है, क्योंकि वो लोग के पास बहुत ऑप्शन होता है तो वो लोग कंप्लेसेंट हो जाते हैं। जिनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है ना तो वो लोग अपना जान लगा देते हैं इसमें, तो वो उनका निकल जाता है, समझ गए। तो वो तो सोचो ही मत, वो बात तो साइड हो गया है ना। और कोई क्वेश्चन है तो बताओ।
सर क्या आप कोई मतलब इंटरव्यू रिलेटेड कोई आप अ, करवा रहे हैं क्या सेशन टाइप मतलब क्या कहते हैं मॉक टाइप का?
नहीं, मॉक इंटरव्यू तो नहीं करा रहा मैं, नहीं नहीं नहीं, इस साल तो मैं नहीं करा रहा, देखूँगा आगे जाके, लेकिन तुम लोग के लिए तो नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि अभी मेरे पास उतना है नहीं टाइम कि मैं कर पाऊँ, क्योंकि इंटरव्यूज़ काफ़ी लंबे होते हैं ना BARC के, तो एक एक घंटा बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा मेरे लिए।
ओके।
हाँ, इसलिए मैं कंसल्टेंसी से ही मैक्सिमम कर रहा हूँ अभी जितना बता सकता हूँ। तुम्हारा प्लान तो मैं बता दूंगा, जितने क्वेश्चन से पूछ लो।
नहीं सर इतना ही था। और सर वही gate का भी एक और क्वेश्चन था कि मैं नेक्स्ट ईयर मे बी मैं जॉब के साथ ही gate प्रिपेयर करूंगा सर, वही मतलब उसके रिलेटेड भी मैं श्योर नहीं हूँ सर नेक्स्ट ईयर वाला।
हाँ करो करो, डिपेंड करता है यार, वो, वो तुम्हें पता चल जाएगा, लेकिन अगर करना होगा तो कंटिन्यू कर देना।
जी।
ऐसा मत करना कि चार महीने तुमने गैप मार दिया और अक्टूबर में उठ रहे हो।
हाँ।
ऐसा भी बहुत लोग करते हैं कि अचानक नवंबर दिसंबर में सोचा चलो gate दे देते हैं और उनका हो भी जाता है, लेकिन ऑब्वियसली ज़्यादा चांसेस तुम्हारे बनेंगे अगर तुमने कंटिन्यू रखा तो। वो तो बाद की बात है।
ओके।
आ, शायद तुम BARC के बिना बोल रहे हो ना, अगर BARC में नहीं हुआ तो gate करूँगा, ये वाला बोल रहे हो क्या?
मतलब सर उतना कॉन्फिडेंस तो था नहीं, तो मैं अभी आगे का प्रिपेयर कर रहा था।
नहीं नहीं, मैं दोनों ही केस में बता रहा हूँ। बहुत लोग BARC में सेलेक्ट होने के बाद भी तैयारी करते हैं और नहीं हुए तो फिर तो करते ही हैं, ठीक है।
जी।
तो दोनों ही केस में सेम चीज़ है कि अभी तो तुम्हारा टारगेट BARC है, तो तुम उसके आगे का कुछ सोचो ही मत। सोचने के बहुत ही मौके मिलेंगे तुम्हें, ठीक है, बहुत टाइम मिलेगा सोचने का। जब तुम एक बार इंटरव्यू दे दोगे तो टाइम ही टाइम है, तो सोच लेना आराम से, ठीक है। अभी का सोचा हुआ ऐसा तो फ्लाइट टिकट तो है नहीं कि लेट कर दिया तो तुम्हारा प्राइस बढ़ जाएगा, <laughs> है ना।
ओके।
तुम आराम से सोच लेना इंटरव्यू के बाद।
जी।
अभी का तुम्हारा जितना है तैयारी कर लो, फोकस तुम्हारा बस उसी में होना चाहिए और कुछ भी नहीं, ठीक है।
ओके सर।
हाँ, तो क्लियर है ना सब कुछ? सब्जेक्ट पिक कर लिया।
जी।
अभी तुम्हारे को प्लान बनाना है एक प्रॉपर दो हफ्ते का जो प्लान है ना, टाइम है तुम्हारा, उसे डिवाइड कर दो कि देखो मुझे कैलेंडर देखने दो।
जी। हाँ।
अभी तुम्हारा ट्वेल्थ चल रहा है, तो तुम्हारे पास है प्रॉपर, तुम्हारा ट्वेंटी एट्थ को है क्या इंटरव्यू?
सर एक मिनट मैं थोड़ा कैलेंडर देख लूँ।
क्योंकि ट्वेंटी एट तो सैटरडे है।
सर थर्टीथ को है थर्टीथ को मंडे रखा था मैंने अपना इंटरव्यू।
हाँ ठीक है ठीक है, तब तो फिर तुम्हारे पास और भी ज़्यादा टाइम है। ठीक है तो फिर तुम्हारा फोर्टीन डेज़ बना, फिफ्टीन सिक्सटीन, चलो सेवनटीन डेज़ बन गया।
यस।
ठीक है, उसमें से मैं सात दिन निकाल ले रहा हूँ। ठीक है, तो अगले दस दिन में तुम्हें क्या करना है, सब्जेक्ट को सब्जेक्ट वाइज कंप्लीट करना है। मान लो दो दिन दिया मैंने सोम को, तीन दिन दिया मैंने थर्मो को, एक या आधा दिन दिया मैंने एमडी को, इस तरह से तुम्हारे जितने भी मेजर सब्जेक्ट्स हैं ना वो कर रहे हो।
हाँ।
ठीक है, तो दिन कैसे डिवाइड होना चाहिए, एक पार्ट हुआ तुम्हारा वही कंप्लीशन कि subject by subject properly complete कर रहे हैं, क्योंकि ये तो तुम्हारा मेजर सब्जेक्ट है ना जो तुम वहाँ पे नाम लोगे।
हाँ। हाँ सर।
दूसरा एक पार्ट कंपलसरीली तुम्हारा मॉक इंटरव्यू में जाना चाहिए। मॉक इंटरव्यू क्या है, तुमने वीडियोस देख ही लिए होंगे। ठीक है, तो, तो उसको ऐसा करना, सुबह उठ के दस बजे मॉक इंटरव्यू दे दिए, डेढ़ घंटा दो घंटा, और शाम को जो भी आंसर्स मैं नहीं दे पाया उसको फिर से एक्सप्लेन करने का कोशिश किए।
हाँ सर हाँ। हम्म।
ठीक है, मान लो सुबह मैंने चार क्वेश्चन पता चला आंसर नहीं कर पाए, ठीक है, फिर आंसर भी देख लिए, सॉल्यूशन समझ में आ गया, रिसर्च कर लिया, लेकिन शाम को बस तुम्हारे पास वो क्वेश्चन ही होने चाहिए और तुम एक्सप्लेन कर रहे हो, मन में नहीं, बोल बोल के एक्सप्लेन कर रहे हो, क्योंकि इंटरव्यू में देखना जहाँ पे भी तुम वहाँ बोलोगे, डायग्राम बनाने लगोगे, सॉल्व करने लगोगे, वो तुम्हें यही बोलेंगे कि बोल बोल के एक्सप्लेन करो, एक्सप्लेन एज यू सॉल्व, समझ गए?
तो हाँ। हम्म।
तो एक्सप्लेनेशन एबिलिटी बहुत ज़्यादा होना चाहिए तुम्हारा।
अच्छा हम्म।
शाम को, शाम को वो कर सकते हो, भले वो हिंदी में हो या इंग्लिश में हो, उतना मैटर नहीं करता, लेकिन तुम एक्सप्लेन कर पाना चाहिए हर चीज़ को।
हम्म।
ठीक है, तो तुम्हारा दिन तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, एक जो तुम्हारा मॉक इंटरव्यू है, दूसरा जो तुम अपना कंप्लीट कर रहे हो, और तीसरा जहाँ तुम एक्सप्लेन कर रहे हो।
हाँ।
ठीक है, फर्स्ट पार्ट जो है ना मॉक इंटरव्यू, उसमें भी तुम बोल बोल के एक्सप्लेन करोगे, समझ रहे हो बात को, मतलब as if it is a interview, mock interview का वही मतलब होता है।
हाँ। हम्म।
ठीक है, तो क्वेश्चंस रहेंगे सामने, आंसर्स मत देखना और एक्सप्लेन करना as if you are in interview.
ओके।
ठीक है, अभी तो बोर्ड का पैटर्न हो गया BARC का, है ना, वाइट बोर्ड हो गया, इस साल पता नहीं क्या होगा, लेकिन मोस्ट लाइकली वही रिपीट होगा।
हाँ। हाँ।
जब से कोविड हुआ है ना, उन्होंने वो पेपर पेंसिल वाला हटा दिया है, शायद शायद क्या पक्का हटा दिया है, इस बार पता नहीं क्या होगा, देख लो।
ओके।
तो बेटर रहेगा अगर बोर्ड एक ख़रीद लो तो सही रहेगा, या फिर दोस्त से मांग लो तो एक्सप्लेनेशन इम्प्रूव हो जाएगा। और इस इस बार नज़र रखना, कुछ लोगों का इंटरव्यू पहले ही हो जाएगा तो वो तुम्हें बता देंगे कि बोर्ड में हो रहा है कि पेपर में हो रहा है, है ना।
हाँ सर।
ठीक है, तो ये हो गया, तो तुम्हारा दिन डिवाइड हो गया। तुम्हारे जो पहले दस दिन हैं उसे डिवाइड कर लो, सबसे पहले मैं कौन सा सब्जेक्ट कंप्लीट करूँगा, फिर मैं कौन सा सब्जेक्ट करूँगा, और जो आखिरी का सेवन डे उसमें मॉक इंटरव्यू बढ़ा देना।
हम्म।
ठीक है, आजकल क्वेश्चंस और भी ज़्यादा हो गए हैं, कितने लोगों ने आखिरी दो तीन साल में डाल दिए अपने एक्सपीरियंसेस, भले वो फेल हुए या पास हुए, तो उन्होंने डाल दिया, मॉक इंटरव्यू बढ़ गया तुम्हारा, और भी ज़्यादा दो, टाइम बचा isro के दो, iit के दो, पी एच डीज़ के दो, जितने हो सके जितने टेक्निकल क्वेश्चन मिल रहे हैं देते जाओ, पी एस यूज़ के भी दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ।
ठीक है, जितना अगर तुम्हारे वो सब सेकंड थर्ड प्रायोरिटी है, टाइम बचे तो सब दे दो। ठीक है, और इस हिसाब से तुम्हारा फाइनलाइज हो जाएगा और उसके बाद जाके अपीयर कर लेना, समझ गए?
ठीक है।
ओके।
ठीक है, कोई दिक्कत हुआ तो व्हाट्सएप नंबर है ये, मैसेज कर लेना, ठीक है, मैं आंसर कर दूंगा।
ओके श्योर।
क्लियर है सब कुछ?
ठीक है।
चलो okay, all the best.
Thank you.